Hello friends, welcome to our channel future online classes. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Learning Plan के ऊपर। तो हम लोग इस वीडियो में क्लास फोर के हिंदी व्याकरण के इकाई टू को देखेंगे, जिसमें हम लोग को पढ़ना है संज्ञा के बारे में। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखें। तो सबसे पहले आप Learning Plan में क्या लिखेंगे? सबसे पहले आप लिखेंगे अपने विद्यालय का नाम, यानी आपका जो विद्यालय होगा आप उसका नाम लिखेंगे। आप अपना नाम लिखेंगे, प्रशिक्षु का नाम लिखेंगे, क्रमांक लिखेंगे आप अपना, सत्र आपका है जो वो लिख देंगे, कौन से क्लास का Learning Plan है आप वो लिख देंगे, बच्चों की अनुमानित संख्या को लिखेंगे, कौन से घंटे में आपको पढ़ाना है आप उसको भी लिखना होगा, आपका अवधि कितने देर का है क्लास का आप वो लिख देंगे, आपका विषय कौन सा है यानी कि हिंदी व्याकरण है तो यहाँ हिंदी व्याकरण लिखे हुए हैं, इकाई कौन सा है तो इकाई टू है, और विषय वस्तु क्या आपका संज्ञा है। तो हम लोग इस वीडियो में किसके ऊपर बात करेंगे? संज्ञा के ऊपर बात करेंगे कि संज्ञा का Learning Plan कैसे आपको बनाएंगे, हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा एसीबी प्रभारी व्याख्याता का नाम आपका रहेगा और मेंटर शिक्षक का नाम रहेगा। तो आप ये सब काम कर लेंगे और तब आगे बढ़ेंगे आप Learning Plan में। तो आपका सबसे पहला बिंदु क्या आएगा? विषय वस्तु से संबंधित पूर्व समीक्षा। क्या आपका बिंदु आएगा? विषय वस्तु से संबंधित पूर्व समीक्षा आपका आएगा, जिसमें आपका दो पॉइंट रहेगा। नए विषय वस्तु की चर्चा शुरू करनी है, पिछले क्लास की विषय वस्तु का विस्तार करना है। तो इसमें क्या करना है आपको? नए विषय वस्तु का चर्चा करना है, तो आप नए वाले पे टिक कर देंगे। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, यह विषय वस्तु इस कक्षा के पाठ्यचर्या पाठ्यक्रम में उल्लेखित किन उद्देश्यों या बिंदुओं से जुड़ा हुआ है। यानी कि आपका जो विषय वस्तु है ये इस पाठ्यचर्या पाठ्यक्रम में किन उद्देश्य या किन बिंदुओं से जुड़ा हुआ है। तो इसमें आप लिखेंगे सबसे पहले बच्चे हिंदी भाषा के प्रति रुचि उत्पन्न कर पाएंगे। नेक्स्ट आप लिखेंगे बच्चे शुद्ध भाषा का उच्चारण कर पाएंगे। नेक्स्ट आपका रहेगा बच्चे व्याकरण की उपयोगिता को कर सकेंगे। ये क्या हो गया आपके इस विषय वस्तु का उद्देश्य हो गया। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा Learning Plan में, क्या यह विषय वस्तु पूर्ववत कक्षाओं के पाठ्यक्रम में भी शामिल है? तो अगर शामिल है तो हाँ, नहीं है तो नहीं। तो क्या है संज्ञा क्या है? शामिल है। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है? हाँ शामिल है। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, क्या मैंने इस विषय वस्तु का शिक्षण पहले किया है? यानी कि आप एक शिक्षक के रूप में, प्रशिक्षित शिक्षक के रूप में क्या आपने इस विषय वस्तु को पहले शिक्षण किया है? किया है तो हाँ, नहीं किया है तो नहीं। तो इसमें किसमें टिक है? नहीं में है, क्योंकि नहीं किया गया है तो नहीं में टिक करें किए हुए हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट रहेगा, यह विषय वस्तु इस कक्षा के और किन किन विषयों या इकाइयों से जुड़ा हुआ है। यानी आपका जो विषय वस्तु है संज्ञा, ये आपके कौन कौन से विषयों या इकाइयों से जुड़ा हुआ है। तो जुड़ा हुआ है तो क्या लिखेंगे? जुड़ा हुआ है, नहीं है तो नहीं लिखेंगे। तो इसमें क्या लिखा गया है? किसी से भी नहीं जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, कक्षा के विद्यार्थियों के पास इस विषय वस्तु से संबंधित क्या आधारभूत समझ हो सकती है। अगर बहुत कम है तो बहुत कम, थोड़ा बहुत है तो थोड़ा बहुत, और बहुत अधिक है तो बहुत अधिक। यानी कि तीन कॉलम है, तीनों में आप में से किसी भी टिक कर सकते हैं। तो इसमें किसमें टिक किया गया है आपका? थोड़ा बहुत में टिक किया गया है। आगे आप लिखेंगे इसमें विषय वस्तु या उप विषय वस्तु का विवरण देंगे। क्या देंगे आप? विषय वस्तु या उप विषय वस्तु का विवरण देंगे। तो इसमें सबसे पहले आप क्या लिखेंगे?
संज्ञा के बारे में किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को क्या बोलते हैं? संज्ञा बोलते हैं। जैसे आपका एग्जाम्पल हो गया राम, गाय, किताब, कलम, पटना आदि। ये क्या हो गया आपके संज्ञा का संक्षिप्त विवरण हो गया। आप इसमें संज्ञा के प्रकार को भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा विषय वस्तु का उद्देश्य, यानी कि आपका जो ये टॉपिक है संज्ञा, इसका क्या उद्देश्य है, इससे बच्चे क्या सीख पाएंगे। तो ये लिखना काफ़ी ज़रूरी है, किसी भी Learning Plan में उद्देश्य काफ़ी ज़रूरी होता है। तो आपका सबसे पहला इसमें पॉइंट आएगा, बच्चे संज्ञा की परिभाषा को बता पाएंगे, यानी कि बच्चे क्या करेंगे इस विषय वस्तु से संज्ञा की परिभाषा को जान पाएंगे। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, बच्चे संज्ञा की भेदों को सोदाहरण बता पाएंगे, यानी कि बच्चे क्या करेंगे संज्ञा के भेदों को उदाहरण के माध्यम से बता पाएंगे। इस विषय वस्तु के द्वारा सीखेंगे, सीखेंगे तो क्या करेंगे बच्चों सीख जाएंगे तो वो किसी को बता सकते हैं। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, बच्चे व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा में अंतर स्पष्ट कर सकेंगे। क्या कर सकेंगे बच्चे? व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा में क्या करेंगे? अंतर बता सकेंगे। तो ये विषय वस्तु का क्या हो गया? उद्देश्य हो गया। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा सीखने सिखाने की विधि। क्या रहेगा आपका नेक्स्ट बिंदु? यानी कि आपने इस विषय वस्तु को पढ़ाने के लिए कौन सी विधि का प्रयोग किया? तो व्याख्यान विधि। कौन सी विधि का प्रयोग किया आप? व्याख्यान विधि। आप बहुत सारे विधि का इसमें प्रयोग कर सकते हैं। जैसे इसमें क्या कर सकते हैं आप, बच्चों को चार्ट पेपर के द्वारा क्या कर सकते हैं, बच्चों को इसमें सिखा सकते हैं। बहुत सारे विभिन्न चित्रों बनाकर, चित्र दिखाकर बच्चों को क्या कर सकते हैं, संज्ञा के बारे में ज्ञान करवा सकते हैं। तो आप यहाँ पे व्याख्यान विधि के अलावा क्या कर सकते हैं, प्रदर्शन विधि का भी प्रयोग कर सकते हैं या फिर रोल प्ले मेथड भी कर सकते हैं। तो ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस विधि के द्वारा बच्चों को इस टॉपिक को पढ़ा रहे हैं। इसमें कौन सी विधि को चुना गया है, व्याख्यान विधि को चुना गया है। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, विधि विधियों को क्यों चुना गया। तो व्याख्यान विधि को क्यों चुना गया? क्योंकि व्या-, व्याख्यान विधि से क्या होगा, संज्ञा की परिभाषा बच्चे जान पाएंगे, संज्ञा के भेद के बारे में बच्चे जान पाएंगे और उदाहरण बच्चों को बताने के लिए क्या होगा, आप अपने के, आप अपने से क्या करेंगे, बच्चों को व्याख्यान विधि के द्वारा ही बच्चों को क्या करेंगे, संज्ञा की परिभाषा बताएंगे, संज्ञा के भेद को बताएंगे और संज्ञा के बच्चों को उदाहरण भी बताएंगे। तो कैसे बताएंगे आप, सारे मौखिक रूप से बोल के ही बताएंगे। तो क्या कहलाएगा आपका, व्याख्यान विधि के अंतर्गत ही आ जाएगा। आप इसमें बहुत सारी विधि का भी प्रयोग कर सकते हैं। आपको जो इंटरेस्ट रहे, जो आपको अच्छा लगे, आप उस विधि का प्रयोग करके बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो आप उसके बारे में अपने Learning Plan में लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा वर्ग व्यवस्था। क्या रहेगा आपका नेक्स्ट बिंदु, वर्ग व्यवस्था, यानी क्लास का कैसा व्यवस्था था। तो बच्चे सुव्यवस्थित तरीके से बैठे हुए थे, सभी बच्चे कैसे थे, सक्रिय थे। वर्ग कक्ष में पर्याप्त मात्रा में रोशनी और वायु क्या है, मौजूद था। ये क्या हो गया आपके वर्ग की व्यवस्था हो गई। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा Learning Plan में योजना। क्या रहेगा आपका, आप प्लानिंग कैसे कैसे करेंगे। तो जिसमें आपका पहला पॉइंट क्या आएगा, कालावधि, तो सबसे पहले दस मिनट पाठारंभ के लिए, फिर दस मिनट संज्ञा और उनके भेदों को बताने के लिए, पाँच मिनट सारांश के लिए और अंतिम पंद्रह मिनट मूल्यांकन के लिए, फिर साथ साथ गृह कार्य के लिए। यानी कि क्या करेंगे आप, जो आपका योजना होगा, जो आप कितने मिनट का आपका है, यहाँ पे दस मिनट पाठ्यक्रम के लिए, दस मिनट संज्ञा और उनके भेद को बताने के लिए बीस मिनट हो गया, पाँच मिनट सारांश के लिए और अंतिम पंद्रह मिनट मूल्यांकन प्रश्न के लिए और गृह कार्य के लिए। तो योजना कितने देर का आपका है, योजना आपके चालीस मिनट का है, तो आप उसके अनुसार बना लेंगे। नेक्स्ट आपका पॉइंट रहेगा पाठ्यक्रम, यानी कि बच्चों को आप कैसे इस विषय वस्तु पे लाएंगे उसके बारे में इसमें रहेगा आपका। तो आप कैसे सेट इंडक्शन करेंगे, तो क्या करेंगे आप, सबसे पहले इसमें तीन कॉलम बना लेंगे, सीरियल नंबर, शिक्षक प्रशिक्षु कथन और छात्र कथन। ये क्या हो गया आपका, तीन कॉलम बन गया। और सबसे पहले आप क्या पूछेंगे बच्चों से कि बच्चों को कॉलम दिखाते हुए पूछेंगे ये क्या है, तो बच्चे क्या बताएंगे, कलम है। नेक्स्ट आप पूछेंगे आप कहाँ पढ़ने जाते हैं, तो ये बच्चे क्या बताएंगे, विद्यालय जाते हैं। नेक्स्ट आप पूछेंगे विद्यालय में क्या क्या वस्तुएं होती है, तो बच्चे का जवाब क्या आएगा, मेज होती है, कुर्सी होती है, किताब होती है। ये क्या हो गया आपका बच्चे का जवाब हो गया। नेक्स्ट आपका प्रश्न रहेगा कलम, विद्यालय, कुर्सी क्या है, तो बच्चे यहाँ पे क्या होंगे, मौन हो गए, यानी बच्चे इसे नहीं बता पाए। तो क्या हो गया आपका, ये मौन हो गया। यहाँ पे बच्चे के द्वारा क्या हो गया, जवाब नहीं दिया गया, तो क्या हो गया, समस्यात्मक प्रश्न हो गया। तब जाकर क्या करेंगे आप अपने पाठ का उद्देश्य कथन बच्चों को बताएंगे कि हाँ बच्चों आज हम लोग संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे। तो क्या हो गया आपका, ये उद्देश्य कथन हो गया। अब क्या करेंगे आप अपने पाठ का विस्तार करेंगे, यानी कि जब बच्चों के सामने अगर आप टॉपिक अपना ला लिए हैं या फिर लाए किसी भी तरह क्वेश्चन पूछ पूछ के पाठ्यक्रम के द्वारा, तो क्या हो गया, आप अपने विषय वस्तु का विस्तार कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, इसमें आप चार कॉलम बना लेंगे, शिक्षण बिंदु, शिक्षक प्रशिक्षु क्रिया, छात्र क्रिया और श्यामपट्ट कार्य। फिर आपका पहला बिंदु क्या रहेगा, संज्ञा के बारे में रहेगा। तो संज्ञा के बारे में बच्चों को क्या बताएंगे कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे राम, ये क्या हो गया आपका व्यक्ति का नाम हो गया। किताब क्या हो गया, अब ये वस्तु हो गया, और पटना क्या हो गया, स्थान हो गया। तो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को क्या बोलते हैं, संज्ञा बोलते हैं। और बच्चे क्या करेंगे, इसे ध्यानपूर्वक सुनेंगे। आप बोर्ड पर भी बहुत सारे कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा संज्ञा के भेद। क्या रहेगा आपका, संज्ञा के भेद रहेगा। तो संज्ञा के कितने भेद होते हैं, पांच भेद होते हैं। आप बच्चों को बताएंगे, पहला आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और आपका समूहवाचक संज्ञा, और लास्ट क्या रहेगा आपका भाववाचक संज्ञा। ये क्या हो गया आपका संज्ञा के भेद हो गए। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, आप बच्चों को बताएंगे कि जातिवाचक संज्ञा क्या है। तो इसमें क्या बताएंगे आप, किसी खास व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे राम, महात्मा गांधी, पटना, हिमालय, क्या हो गया, ये सब आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाएंगे। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा जातिवाचक संज्ञा। जिस जिस संज्ञा से पूरी जाति का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे लड़का, गाय, बिल्ली इत्यादि।
तो आप जैसे संज्ञा के भेद के बारे में बताएंगे तो बच्चों को दो भेद तो बता दिए, बाकी बच्चा क्या है यहाँ पे तीन भेद बच गया, तो आप उसे भी एक क्लास में डील कर सकते हैं तो लिख देंगे, और नहीं करेंगे तो इसको क्या करेंगे आप नेक्स्ट क्लास में बच्चों को बताएंगे। तो इस Learning Plan में क्या है आपका दो ही भेद बताया गया है, व्यक्तिवाचक और जातिवाचक। अगर आपको मन हो कि हम एक ही क्लास में बच्चों को बताएंगे तो क्या करेंगे, बच्चों को इसके बारे में बता सकते हैं कि द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होता है, समूहवाचक संज्ञा क्या होता है और आपका भाववाचक संज्ञा क्या होता है। तो आप अगर बताना है तो आप उसके बारे में भी उसका डिफिनेशन लिख सकते हैं और बच्चों को बता सकते हैं। अगर आपने इस भेद के बारे में बता दिया बच्चों को पांचों के बारे में, तब क्या करेंगे आप बच्चों से मूल्यांकन प्रश्न करेंगे। संज्ञा किसे कहते हैं, तो बच्चे का जवाब क्या आएगा, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो ये आपका हो गया पाठ विस्तार हो गया। पाठ विस्तार के बाद आप क्या करेंगे, आप सारांश बच्चों को बच्चों को बताएंगे कि इस टॉपिक का सारांश क्या है। तो संज्ञा के बारे में बताएंगे कि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। इसके पांच भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक और भाववाचक। ये क्या हो गया आपका सारांश हो गया। नेक्स्ट आप गृह कार्य के ऊपर बात करेंगे तो बच्चे पांच व्यक्तिवाचक संज्ञा तथा पांच जातिवाचक संज्ञा का नाम लिखकर लावे। ये क्या होगा आपका गृह कार्य हो गया। अगर आपने पांचों भेद को बता दिया है तो बच्चों को आप गृह कार्य में पांचों भेद के बारे में दे सकते हैं या फिर आप कुछ अलग भी होमवर्क दे सकते हैं। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा प्रशिक्षु का हस्ता हस्ताक्षर एवं तिथि रहेगा, यानी कि आपका यहाँ पे साइन रहेगा और तिथि रहेगा। प्रभारी व्याख्याता का हस्ताक्षर रहेगा, तिथि रहेगा। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, Learning Plan में एक बॉक्स बना लेंगे डब्बे की तरह और उसमें क्या लिखेंगे, विद्यालय के व्याख्याता द्वारा योजना निर्माण का अनुमोदन, ये आपका एक बॉक्स में आ जाएगा। ये सब आपका Learning Plan का हिस्सा है। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा वर्ग में पाठ समीक्षात्मक बिंदु, ये भी एक बॉक्स की तरह रहेगा और इसमें क्या रहेगा आपका दो बिंदु रहेगा। पहला क्या रहेगा आपका संबंधित दूसरे प्रशिक्षु द्वारा अवलोकन टिप्पणी, और दूसरा क्या रहेगा आपका प्रभाती प्रभारी व्याख्याता द्वारा समीक्षा रहेगा। अब आगे जाकर क्या करेंगे, अब जब आपका ये सब हो जाएगा तो आप क्या करेंगे, शिक्षक शिक्षिका द्वारा स्वमूल्यांकन के सुझावात्मक बिंदु, या आपको खुद से मूल्यांकन करना है, अपने आप को समझना है कि हमने इस टॉपिक को पढ़ाया तो बच्चे कितना सीखे, कैसे अब हम योजना में बदलाव ला सकते हैं। तो ये सब आपसे जुड़ा हुआ प्रश्न रहेगा। इसमें पहला बिंदु आपका रहेगा, क्या विद्यार्थियों ने उन उद्देश्य को समझा जिसके लिए विषय वस्तु थी, इसका मूल्यांकन किया कि नहीं किया। तो क्या लिखेंगे आप, हाँ मूल्यांकन किया, दो चार बच्चों को छोड़कर सभी बच्चे समझ चुके थे, आप ये लिख देंगे। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, क्या इस विषय वस्तु को फिर से कक्षा में चर्चा करने की आवश्यकता है, क्यों या क्यों नहीं। इसमें क्या लिखेंगे आप, नहीं, क्योंकि लगभग सभी बच्चे समझ गए थे, जिन्हें दिक्कत थी उसे एक्स्ट्रा समय में समझा दिए। यानी क्या लिखेंगे आप, यानी कि बच्चों को इस पाठ को हमने समझा दिया और कुछ बच्चों को डाउट था तो क्या किया हमने एक्स्ट्रा क्लास में बच्चों को इसके बारे में भी बता दिया, एक्स्ट्रा समय में बच्चों को इसके बारे में हम समझा दिए, तो सभी बच्चे इस पाठ को समझ गए। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, विद्यार्थियों द्वारा पूछे गए प्रमुख सवाल क्या थे, कितने विद्यार्थियों ने सवाल पूछे? तो चार पांच विद्यार्थियों ने सवाल पूछे, उनमें से कॉमन सवाल एक था कि सर जिस चीज़ का नाम होता है वह संज्ञा हो सकता है। क्या बच्चों का सवाल था कॉमन सवाल कि सर जिस चीज़ का नाम होता है वह संज्ञा हो सकता है। मैंने बच्चों को उदाहरण बताकर समझाया, तब बच्चे समझ गए। यानी कि बच्चे का जो सवाल था आपने क्या किया, बच्चों को उदाहरण के द्वारा बच्चों को समझाया तो बच्चे क्या हो गए, इस सवाल को समझ गए। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, मैंने उन सवालों को कैसे समझाया, क्या विद्यार्थियों से स्वयं उन सवालों को हल करने का मौका मिला? तो मैंने उन सवालों को उदाहरण के माध्यम से समझाया, बच्चे इस सवाल को समझ गए थे और खुद से हल भी किए। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, इस विषय वस्तु के सीखने सिखाने में किस प्रकार के संसाधनों का प्रयोग किया गया, उनकी क्या उपयोगिता रही? तो क्या लिखेंगे आप, चौक, डस्टर, बुक, ईटीसी, यानी कि आप जो भी प्रयोग करेंगे रिसोर्स के रूप में आप उसके बारे में आप लिख देंगे इसमें। नेक्स्ट आपका बिंदु रहेगा, इस विषय वस्तु को यदि दोबारा पढ़ाना हो तो आप सीखने सिखाने की योजना में क्या बदलाव करेंगे? तो बदलाव करना है तो हाँ, नहीं करना है तो नहीं लिखेंगे। इसमें क्या लिखा गया है, नहीं, कोई बदलाव नहीं करेंगे। नेक्स्ट आपका पॉइंट रहेगा, इस विषय वस्तु से संबंधित कोई ऐसा सवाल या दुविधा जिसे अपने संस्थान के विषय विशेषज्ञ विषय विशेषज्ञ तथा मेंटर से चर्चा करने की अपेक्षा है, अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं। नेक्स्ट आपका पॉइंट रहेगा लास्ट, कोई अन्य टिप्पणी, यानी कि इस टॉपिक को पढ़ाने के बाद अगर आपको कोई किसी भी तरह का कोई टिप्पणी करना है तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं, करना है तो हाँ, नहीं करना है तो नहीं। तो ये थे आपके आज की वीडियो। इस वीडियो में हमने बात किया संज्ञा के ऊपर, तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे। तब तक धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।